हाँ मैं समझता हूँ लेकिन जब अपनी मा और तुम में से मैंने तुम्हें चुन लिया क्या तुम समझती हो तुम जानती हो मेरे पापा ने आर्ष तक कभी मेरी मा से सीधे मूँ बात तक नहीं की लेकिन हमने तुम्हें बाबू बना दिया यार क्या तुम समझती हो तुम जब चाहे अपनी मा से फोन पर बात कर लेती हो पापा की तबत कैसी है तुनों भावियों मेंसे ज़्यादा काम कौन सी भावी करती है अज घरों में सबजी कौन सी बनी है मैं तुम्हें कभी भी नहीं रोकता और नहीं रोकना चाहता हूं लेकिन तुम्हारे रहते मैं अपने ही घर में अपनी मा से एक मिनट बैट कर बात नहीं कर पाता क्या तुम समझती हो कभी भी कभी भी अगर मैं मा के साथ थोड़ी देर बैट कर बात करने लगूं अकेले में तो तुम्हें लगता है कि मा मुझसे तुमारी चुबली करने लगी है और मेरे ओफिस से घर आते ही तुम जट से दर्वासा बन कर लेती हो पर मा कभी भी कुछ नहीं कहती क्या तुम समझती हो जनती हो पापा ने जमीन खरी दी दुकान खरी दी ये घर बनवाया कभी आज तक मा से पूछा नहीं सिर्फ बताया कभी सला मश्रा तक नहीं किया लेकिन मैं साला अगर धाइसो रुपे की टीशर भी खरीदता हो ना तो तुम से तीसो बार परमिशन लेता हो बाबू गलट ठीक है ना प्रिंट तो ठीक है ना लोग की नहीं लोग क्या तुम समझती हो जब कभी मुझे ऑफिस से घर आने में देर हो जाती है तो तुम मुझे फोन पर मेसेज कर देती हो कि जाना सुनो ना मैंने ना खाना बना कर फ्रिज में रज़ दी तुम प्लीज निकाल कर खा लेना क्योंकि मुझे बहुत नीद आ रही है लेकिन मा तब तक नहीं सोती है जब तक मैं खाना खाकर हैं सोने के लिए नहीं आ जाता हूँ अपने बेटे के लिए मा के इस प्यार को क्या तुम समझती हो गुपता अंटी मा की एकलोती सही लिए कभी किसी एक दिन शाम को आकर वो मा के पास थोड़ी देर बैट जाए और उनके बीच में थोड़ी सा हसी मजाक होने लगे तो तुम्हें उसी वक्त फुल वॉल्यूम में गाना सुनने का मन करता है लेकिन जब कभी तुम देर तक सोती रहती हो ना सुबह तुम्हा अपनी कृष्ण जी की आरती भी बड़ी धीमी अवास में करती है ये ध्यान रखते हुए कि तुम्हारी नींद ना टूटे क्या तुम समझती हो हाँ तुम पत्मी हो मेरी हमने साथ फेरे लिए जीवन के हर पड़ाव पर हर परिस्तिती में तुम्हारा साथ देने की कसम खाई है मैंने तुम्हारा पूरा हग बनता है मुझ पर लेकिन जिस मा ने मुझे नौ मही में अपनी कोंक में रखा है उस मा का हग क्या तुम समझती हो तुम्हारे लिए तुम्हारा घर तुम्हारे माबाप भाई, बच्चा, पती इनही सब लोगों तुम अपना परिवार मानती हो यही सब तुम्हारे रिष्टे हैं और मेरा घर मेरे माबाप ये रिष्टे क्या तुम समझती हूँ शादी सिर्फ दो लोगों के रिष्टे का नाम नहीं है यार तो परिवार आपस में जुड़ते हैं भाई बेहन की नोग जोग भावी देवर का हसी मदाग बन जाता है पापा का प्यार ससुर का दुलार बन जाता है और मा की जगे सास ले लेती है और तभी उसी हक से अगर माने तुमें जर्रासा डाट क्या दिया तो तुम उन्हें पलट कर जवाब ने देती है वहीं तुमारी खुद की मा अगर तुमें चार लोगों के सामने ठपड भी लगा देना है यार